तो भाई ये 2022 का एक स्मार्टफोन 2023 में तहलका मचा रहा है। ये फोन है दोस्तों nothing की तरफ से nothing phone 1। बॉक्स इतना स्लिम सा आता है कि भाई पता ही नहीं चल रहा है कि बॉक्स के अंदर फोन है या फिर नहीं। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि 2022 का फोन 2023 में हमें लेना चाहिए क्या? ये फोन अभी भी वैल्यू फॉर मनी है या फिर इसको अगर हम ले लेते हैं तो क्या क्या प्रो हमें देखने को मिलता है और क्या क्या कौन, सब कुछ आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आप भी ये फोन लेने का प्लानिंग कर रहे हो या फिर ले चुके हो तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक देखो। लाइक का टारगेट हजार रखते हैं, कंप्लीट करवा दो। तो भाई ऐसा बॉक्स तो आपको मार्केट में किसी भी स्मार्टफोन ब्रांड नहीं देता है, बहुत ही पतला और बहुत ही स्लिम सा है। व्हाइट कलर में इसका बॉक्स आता है। बॉक्स को कुछ इस तरीके से ओपन करना है दोस्तों। यहाँ पर और एक बॉक्स हमें मिलता है। बॉक्स के अंदर भाई फोन भी काफी डिफिकल्ट टाइप का रखा हुआ है। तो यहाँ पर भाई कुछ इस तरीके से ये फोन निकल जाता है और इसके अंदर और एक केस हमें मिलता है और इसके अंदर केबल टाइप का सब कुछ हमें मिलता है। उसके अंदर आपको चार्जिंग एडेप्टर नहीं मिलता है। अब चलिए फाइनली हम लोग फोन में ध्यान देते हैं गाइस। फोन अभी प्लास्टिक के अंदर है तो सबसे पहले मैं इसको निकाल लेता हूं। और ये है दोस्तों फर्स्ट लुक या फिर first impression nothing phone 1 का। ये मेरे पास भाई व्हाइट कलर में है, इसका ब्लैक कलर भी मार्केट में आता है, बट व्हाइट कलर का प्राइस भी ज्यादा है और इसका मार्केट में डिमांड भी ज्यादा है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं 2023 में इसको क्यों लेना चाहिए, क्या क्या प्रो फीचर्स आपको इस फोन में मिलता है, मैं आपको वन बाय वन बताता हूं। पहला चीज तो है भाई इस फोन का डिजाइन या फिर बिल्ड क्वालिटी। देखिए इस फोन का बैक साइड में आपको पूरा ग्लास बैक पैनल मिलता है, जो कि इस बजट में ज्यादातर स्मार्टफोन में आपको नहीं मिलता है। और ग्लास बैक पैनल में आपको ट्रांसपेरेंसी मोड भी देखने को मिलता है, जिसकी वजह से अंदर का सारे पुर्जा वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर दोस्तों लाइट भी है, जब आपके पास कॉल आएगा या फिर कोई नोटिफिकेशन आएगा या फिर आप जब चार्ज में लगाओगे तो भाई यहाँ पर लाइट भी जलता है, जिसकी वजह से डिजाइन और ज्यादा यूनिक हो जाता है, जो कि आपको पता ही है। बट सिर्फ यही नहीं दोस्तों, यहाँ पर जो फ्रेम यूज किया गया है ना, ये भाई मेटल फ्रेम है। इस बजट में ज्यादातर स्मार्टफोन में हमें मेटल फ्रेम नहीं मिलता है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट बन जाता है इसका बिल्ड का। और फोन का जो फ्रेम है दोस्तों पूरा बॉक्सी टाइप का आपको मिलता है। नीचे के साइड में आपको स्पीकर मिलता है, टाइप सी पोर्ट, माइक और आपको सिम ट्रे मिल जाता है। और यहाँ पर डेडिकेटेड सिम कार्ड स्लॉट नहीं है, ये चीज आप ध्यान में रखना। बाकी इस साइड में आपको वॉल्यूम बटन देखने को मिल जाता है। ऊपर के साइड में एक नॉइस कैंसलेशन माइक भी आपको मिलता है। इस साइड में आपको पावर बटन मिलता है। यानी एक स्मार्टफोन में जितना कुछ होना चाहिए वो सारे कुछ आपको मिल जाता है। लेकिन इसका फ्रंट में भी आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है, यानी बैक और फ्रंट दोनों भाई बिल्ड के मामले में काफी तगड़ा है। और इसका डिजाइन थोड़ा थोड़ा आपको आईफोन जैसा भी लगेगा, लेकिन प्रीमियम डिजाइन और प्रीमियम बिल्ड यहां पर यूज किया गया है। तो ये एक पहला प्लस पॉइंट आपको मिल जाता है। अब जो सेकंड प्लस पॉइंट है दोस्तों वो है इस फोन का डिस्प्ले। देखिए इस फोन में 6.55 इंच का एक परफेक्ट साइज का ओलेड पैनल को यूज किया गया है, जो कि एक full HD plus resolution display है। और यहाँ पर दोस्तों 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। मैंने स्क्रॉल वगैरह करके टेस्ट किया है, काफी तगड़ा एक्सपीरियंस निकाल के देता है। और यहाँ पर ब्राइटनेस वगैरह जो दिया गया है 1200 निट्स का ब्राइटनेस है। आउटडोर में ठीक ठाक आपको ब्राइटनेस मिल जाता है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होता है। लेकिन जब मैं यूट्यूब में कंटेंट वगैरह देख रहा था दोस्तों, तो यहाँ पर जो क्वालिटी निकल रहा था ना भाई नेक्स्ट लेवल का है। मतलब ये वन यहाँ पर डिस्प्ले यूज किया गया है। बाकी यहाँ पर डिस्प्ले में H D R ten plus का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर कंटेंट देखने का टाइम और भी ज्यादा मजा आ जाता है। यानी डिस्प्ले इस फोन का काफी तगड़ा है, पंचोल वाला है और सब कुछ आपको बेहतर मिल जाता है इस डिस्प्ले में। यहाँ पर एंड्रॉइड 13 का update भी आ चुका है, जैसे कि आप सभी को पता है। और जब मैं इस फोन को टेस्ट कर रहा था तो एक चीज मैंने नोटिस किया, यहाँ पर ब्लोटवेयर तो भाई है ही नहीं भाई, क्लीन यूआई आपको मिलता है, nothing ओएस यहाँ पर यूज किया गया है और गूगल की तरफ से जो छोटा मोटा एप्लीकेशन वही आपको मिलता है। यानी यहाँ पर एंड्रॉइड 13 के साथ क्लीन यूआई का एक्सपीरियंस आपको मिल जाता है, ये एक प्लस पॉइंट बन जाता है इस फोन का। बाकी इस फोन में सिक्योरिटी के मामले में भाई इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर को भी यूज किया गया है, इसको मैंने टेस्ट किया, काफी अच्छा एक्यूरेट और बहुत ही ज्यादा फास्ट हर बार की तरह काम कर रहा है। बाकी इस फोन में बहुत ही पावरफुल चिपसेट को यूज किया गया है, Qualcomm Snapdragon seven seven eight G plus chipset को यूज किया है, जिसमें 12 5G बैंड का सपोर्ट मिल जाता है, यानी 5G आप आराम से यूज कर पाओगे। और इस चिपसेट को मैंने आराम से टेस्ट भी किया है भाई, यहाँ पर कोई भी इशू नहीं है। आप डे टू डे काम करो या फिर हर एक एप्लीकेशन को एक साथ रन करके देखो या फिर किसी भी तरीके से इसको मतलब यूज करो, गेमिंग करोगे तो भी आपको गेमिंग भाई परफॉर्मेंस निकाल के देगा। हालांकि इस बजट में इससे बेहतर भी आपको गेमिंग फोन मार्केट में मिल जाता है, बट इसमें भी आप फ्री फायर, पबजी कोई भी गेम आराम से खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। यानी ये भी इस फोन का और एक प्लस पॉइंट निकल के आता है। लेकिन और एक चीज भाई, यहाँ पर यूएफएस 3.1 का स्टोरेज है, जिसकी वजह से मोबाइल थोड़ा सा फास्ट हो जाता है। जब आप मोबाइल में अलग अलग एप्लीकेशन को एक साथ रन करके देखोगे ना, जब आप डाटा ट्रांसफर करोगे ना, तो बहुत ही ज्यादा फास्ट चलता है। तो ये एक प्लस पॉइंट बन जो मेन पार्ट है दोस्तों कैमरा, उसके बारे में बात करते हैं। बैक साइड में 50 मेगापिक्सल विथ ओआईएस के साथ मेन सेंसर को यूज हुआ है और 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा व्हाइट एंगल लेंस यानी ड्यूल रियर कैमरा मिलता है। पर जो मेन सेंसर है दोस्तों सोनी I am x seven double six का सेंसर है, जो कि काफी अच्छा सेंसर है। और इसका जो फोटो क्वालिटी निकलता है दोस्तों वो भाई नेक्स्ट लेवल का है। एंड्रॉइड 13 आने के बाद भाई काफी तगड़ा यहाँ पर अपग्रेड किया है कैमरा में, खास करके इसका जो मतलब माइक्रोसॉफ्ट वगैरह है वो आप सबसे पहले देखो दोस्तों, काफी नेक्स्ट लेवल का डिटेल्स यहाँ पर निकाल के देता है। चाहे आप कलर के मामले में, डिटेल्स के मामले में, सब कुछ भाई नेक्स्ट लेवल का निकाल के देता है। लेकिन यहाँ पर ह्यूमन फेस में जब मैं मतलब फोटो खींच रहा था तो कुछ इस तरीके के डिटेल्स निकल के आ रहा है। बैक साइड में जो मतलब कलर वगैरह है या फिर स्किन टोन वगैरह है, एज डेडिकेशन, सब कुछ भाई काफी तगड़ा मैनेज कर रहा है। मतलब ओवरऑल यहाँ पर इस बजट में ये एक one of the best camera smartphone आप कह सकते हो। और वॉइस का सपोर्ट भी है, यहाँ पर आप 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, यानी वीडियो कंटेंट के लिए भी ये फोन कैमरा के मामले में काफी तगड़ा निकल के आता है। बाकी फोन का सेल्फी की बात कर लेते हैं। फ्रंट में आपको पंच होल के साथ 16 यानी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी मिलता है, यानी इसका भी सेंसर काफी अच्छा है। और इसका जो फोटो निकलता है दोस्तों वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं, जो कि आप देख सकते हो। भाई कैमरा में फोटो सेल्फी काफी अच्छा निकाल के दे रहा है, लेकिन जब आप धूप में फोटो खींचते हो ना, बैक साइड में थोड़ा सा आपको दिक्कत देता है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए भाई सेल्फी भी आपको ठीक ठाक यहाँ पर निकाल के देता है, जहां पर फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। भाई कैमरा इस फोन का और एक प्लस पॉइंट निकल के आता है। अब इस फोन का जो नेक्स्ट प्रो फीचर्स है दोस्तों वो है भाई बैटरी डिपार्टमेंट। यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि इस बजट में ज्यादातर स्मार्टफोन में आपको नहीं मिलता है। बैटरी कैपेसिटी भी ठीक ठाक है और फास्ट चार्जिंग भी आपको मिल जाता है। ओवरऑल दोस्तों ये सारे प्रो फीचर्स आपको इस फोन में देखने को मिलता है। लेकिन जैसे कि आपको पता है दोस्तों हर एक फोन हर एक तरीके से भाई बेस्ट नहीं हो सकता है, तो इसमें भी कुछ Cons आपको देखने को मिलता है। तो पहला जो Cons है दोस्तों, इसका बैक साइड में ग्लास यूज किया गया है। अगर बाई चांस आपका हाथ से कभी गिर गया ना और बैक पैनल में आप अगर केस यूज नहीं कर रहे हो तो भाई टूटने के भी चांस रहता है, क्योंकि यहाँ पर ग्लास दिया गया है जिसकी वजह से ये टूटता ज्यादा है। और सेकंड जो प्रॉब्लम यहाँ पर मुझे देखने को मिला दोस्तों वो है भाई बैटरी डिपार्टमेंट। चार हजार पांच सौ एमएच का बैटरी है, पांच हजार होता तो और ज्यादा बेहतर होता। तो बैटरी ड्रेन थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। फर्स्ट चार्जिंग है, चार्ज कर सकते हो, लेकिन बैटरी बैकअप भाई उस हिसाब से आपको नहीं मिलता है इस बजट में, और भी जितना स्मार्टफोन निकाल के देता है। और इस फोन का जो तीन नंबर प्रॉब्लम है दोस्तों वो है इस फोन का प्राइस। देखिए इस फोन का प्राइस तीस हजार के आसपास है, लेकिन मैं आपको कहूंगा भाई जब तीस हजार के आसपास रहता है ना उस टाइम मत परचेस करना। जब सेल में भाई प्राइस ड्रॉप होता है पच्चीस छब्बीस सत्ताईस हजार में मिलता है, तब आप इसको परचेस करना, उसमें आपको ये फोन वैल्यू फॉर मनी निकल के आता है। ओवरऑल दोस्तों 2023 में ये फोन अभी भी लेने लायक है, क्योंकि फीचर्स और जो डिजाइन और जो बिल्ड क्वालिटी यूज हुआ है वो भाई नेक्स्ट लेवल का है। तीस हजार के अंदर ये फोन एक बेस्ट ऑलराउंडर फोन है, अभी भी आप इसको ले सकते हो। तो ये था दोस्तों nothing phone 1 के बारे में फुल डिटेल्स, 2023 में लेना चाहिए या फिर नहीं मैंने आपको बताया। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करना, अच्छा लगे वीडियो तो लाइक जरूर करना। इस मोबाइल के बारे में कुछ भी ओपिनियन है कमेंट करके बताना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।